Bollywood एक्टर Suniel Shetty अपने बेबाक अंदाज और बयानों के लिए मशहूर हैं। Suniel Shetty लगभग हर समसामयिक मुद्दे पर बेबाकी से अपनी राय रखते नजर आ जाते हैं। लेकिन हाल ही में एक्टर ने टमाटर की बढ़ रही कीमतों को लेकर बयान दिया था। Suniel Shetty ने एक इंटरव्यू में कहा था कि इन दिनों टमाटर का दाम बढ़ रहा है, जिसका असर हम जैसे लोगों की किचन पर भी पड़ता है। इसके साथ ही एक्टर ने कहा था कि उन्होंने टमाटर खाने कम दिए हैं। हालांकि Suniel Shetty के इस बयान पर सोशल मीडिया पर विवाद छिड़ गया, क्योंकि कई लोगों ने एक्टर के इस बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया, जिसके कारण सुनील लगातार ट्रोलिंग का सामना कर रहे हैं। केवल इतना ही नहीं, कई किसानों और सामाजिक कार्यकर्ताओं ने भी एक्टर के इस बयान की निंदा की। हालांकि अब सोशल मीडिया पर हो रही इस ट्रोलिंग से परेशान होकर Suniel Shetty ने अपने बयान को लेकर सफाई पेश की है। रिपोर्ट्स की माने तो एक्टर ने अपने हालिया बयान में किसानों से माफी मांगी है और साथ ही कहा कि मेरे बयान को गलत तरीके से लिया गया है। उन्होंने कहा, मैं तो दिल से देसी आदमी हूं और मैंने हमेशा ही किसानों को सपोर्ट किया है, उनके लिए गलत सोचना तो दूर की बात है। मैं चाहता हूं कि हम अपनी देसी चीज़ों को ज़्यादा बढ़ावा दें। मैं तो चाहता हूं कि हमारे किसान को हमेशा ही इसका फ़ायदा मिले। केवल इतना ही नहीं, Suniel Shetty ने आगे कहा, किसान मेरे ज़िंदगी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, क्योंकि मैं खुद एक होटल बिजनेस चलाता हूं तो मेरे ताल्लुक हमेशा उनसे सीधे तौर पर रहे हैं। मैं कभी अपने सपने में भी किसानों के खिलाफ बात करने के बारे में नहीं सकता हूं। अगर मेरे किसी बयान से, जिसे मैंने कहा भी नहीं, उसका आपको बुरा लगे तो मैं इसके लिए दिल से माफ़ी कहना चाहता हूं। कृपया मेरे बयान को तरीके से पेश नहीं किया जाए और मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता। फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।